राजस्तान के जोधपूर में इद के मौके पर देर राजजंडे और लॉड़ स्पीकर को लेकर सुरू हुआ हंगामा थमने का नाम नहीं ले रहा है मंगलवार सुभे नमाज के बाद फिर जड़ब हुई पुलिस ने फिलाल इस मामले में तीन लोगों को खिरास्त में लिया है जोधपूर के डीसीपी गुवन भुसन यादो ने बताये कि दस थाना चेत्रों में कर्फिय लगा दिया गया है पुलिस का कहना है कि अब हालात कंट्रोल में है बतादे की मंगलवार को भी पांच जगो पर पत्रा हुआ किसी भी तरह की अफ़वा को रोकने के लिए जोधपूर में इंटरेट सेवाँ को निलम बित कर दिया गया है बतादे की देर राज जोधपूर के जालोरी गेट इलाके में एक समुदाए के लोगों ने अपने जंडे और लाओड स्पीकर लगा दिये इसके साथ ही इन लोगों ने सुतंस्ता सेनानी बालमुकुन विस्ता की मुर्तिपर धार्विक जंडा फैरा दिया इसकी सूचना मिलने के बाद दूसरे समुदाए के लोग विरोध करने के लिए वहाँ पहुँच गे इसी के बाद दोनों पक्षों के बिच पत्थरावर तोड़ पोड़ हुई असोग गहलोद ने इस मामले को लेकर हाई लेवल मेटिंग बलाई है केंद्रिक ग्रह मंत्राले ने इस घटना पर रिपोर्ड मांगी है